CBSE Private Candidate का Form भरने से पहले आपको अपनी कैटेगरी पता होनी चाहिए। जिसे अपनी कैटेगरी को लेकर डाउट है वो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं पर्सनली आपकी हेल्प करूंगा। Form भरने के लिए आपको CBSE के वेबसाइट से प्राइवेट कैंडिडेट के पोर्टल पर जाना होगा। इसके बाद जिस कैटेगरी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको इम्प्रूवमेंट के लिए Form भरना है तो आप उसे क्लिक करें। अगर Essential Repeat है रिजल्ट में तो आपको Failure कैटेगरी में अप्लाई करना होगा। अगले स्क्रीन में आपको फरवरी वाले Admit card से डिटेल्स भरना है। सो रोल नंबर और स्कूल नंबर और सेंटर नंबर के कॉलम में जो भी आपके Admit card में लिखा है उसे फिल कर दें। अगर आपने जुलाई में कंपार्टमेंट एग्ज़ाम दिया था फिर भी डिटेल्स आप मेन एग्ज़ाम वाले Admit card से ही भरें। जिस ईयर का Admit card यूज कर रहे हैं वही आपका ईयर ऑफ एग्जामिनेशन होगा। डिटेल्स भरने के बाद प्रोसीड करें। अगर आपने सही डिटेल्स भरा है और आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं तो आप अगले स्टेप में पहुंच जाएंगे, जो कि सबसे क्रूशियल है। यहाँ फेलुअर और कंपार्टमेंट कैटेगरी वालों के लिए पहले से सारे सब्जेक्ट सेलेक्टेड रहेंगे। आप चाहें तो एडिशनल विषय को अनटिक कर सकते हैं। इम्प्रूवमेंट वालों को जिस विषय में एग्ज़ाम देना है केवल उसे टिक करें। एडिशनल सब्जेक्ट कैटेगरी वाले ड्रॉप डाउन मेनू से जिस विषय में एग्ज़ाम देना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करेंगे। मीडियम में आप जिस लैंग्वेज में एग्ज़ाम देंगे उसे सिलेक्ट करें। इसके बाद आपको अपना एड्रेस डालना है। अगर आप गांव में रहते हैं या आपके घर का कोई फ्लैट नंबर नहीं है, डोंट वरी, जो सामान्य पता है आपके घर का वही फिल कर दें। एड्रेस पिन कोड सहित सही सही भरिएगा, आपका मार्कशीट इसी पते पर भेजा जाएगा। मोबाइल नंबर और ईमेल खुद का डालिएगा। ज़रूरत पड़ने पर बोर्ड आपसे ईमेल के जरिए ही संपर्क करता है। इसके बाद जहां आप बोर्ड एग्ज़ाम देना चाहते हैं उस सिटी और स्टेट को चूज कर लें। आपका एग्ज़ाम सेंटर उसी शहर में होगा जिसे आप सेलेक्ट करोगे। सारा डिटेल्स एक बार फिर से चेक कर लें and if satisfied click on submit application. इसके बाद एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, उसे नोट डाउन कर लें। अब होम पर क्लिक करें और वापस स्टार्टिंग पेज पर आ जाएं। अब आपको अपलोड इमेजेज को चूज करना है। यहाँ जो न्यूली जनरेटेड एप्लीकेशन नंबर है उसे डालें और रोल नंबर में अपने Admit card वाला ही रोल इंटर करें जिसे आपने स्टार्टिंग में भरा था। Proceed and upload your photo and signature. ध्यान रखिएगा कि आप फोटो को फोटो वाले सेक्शन में ही अपलोड कर रहे हैं। कई लोगों ने सिग्नेचर के बदले फोटो और फोटो के स्थान पर सिग्नेचर अपलोड कर दिया है। आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद फिर से होम पर क्लिक करें। अब आपको Fee पेमेंट को चूज करना है। फिर से एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर डालें एंड प्रोसीड।
आपको कितना फ़ी देना है ये अगले स्क्रीन पर शो करेगा। अब आप HDFC bank को चूज करें। ये एक पेमेंट गेटवे है, सो डोंट वरी। अगर आपका HDFC bank में अकाउंट नहीं है, किसी और बैंक का आप कार्ड यूज करने वाले हैं या फिर UPI का यूज करने वाले हैं तो आप कर सकते हैं, आपको कोई समस्या नहीं होगी। पेमेंट सक्सेसफुली सबमिट करने के बाद फिर से होम पर क्लिक करें। अब सबसे नीचे वाला ऑप्शन कंफर्मेशन पेज को चूज करें। देन एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर एंटर करके अपना कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लें। आपका Application Form सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। CBSE Private Candidate के Application Form भरने में अगर आपको कहीं भी कोई समस्या हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।